शाहरुख खान ने अपने जनम दिन पर एक फैन प्रोग्राम के दौरान कहा कि उन्होंने लॉपडाउन के दौरान सल्मान खान, रितिक रोशन और टाइगर श्रॉफ से फिटनेस के सुझाव लिए। शाहरुख ने कहा कि कौविट तीन साल पहले हुआ था, मैं जम गया था, मेरी सुबह देर से आती थी मैं जागने के बाद 30-45 मिनट तक कसरत करता था, क्वारंटाइंग के कारण कोई ट्रेनर अधिकरित नहीं था, इसलिए मैंने वकाउट किया, या मैं सलाह के लिए सल्मान, टाइगर और रितिक से पूछूंगा, मैं पूछूंगा, क्या मैं कर सकता हूँ, शाहरुख में जवान और पठान के लिए रूपांत रित किया, उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने समर्थकों को खुश करने के लिए पठान को चुना, मुझे अच्छा लगता है जब मैं वीर फिल्मे करता हूँ, अच्छा दिखता हूँ और डांस करता हूँ, उन्होंने कहा, व्यावसाएक फिल्मों में अपनी प्रतिभा का योगदान नहीं करना चाहिए क्योंकि वे किसी और के आदेश पर निर्मित होती है, इसलिए मुझे एक ऐसा विडियो विक्सित करना है जो आप सभी को खुश करें, और ये तीनों मेरे लिए नए है, पठान मिशन इंपॉसिबल की तरह एक अद्बुत एक्षन फिल्क है, शाहरुक को लगता है कि लोगप्रिय एक्षन फिल्में सीधी और अभिनेता की मौलिकता के बिना होनी चाहिए,